आज हमारे एरिये में तसील वही मलहार के बद्नोता में हमारे आर्मी के चार नौजवान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ हमारे एरिये में इतना पीस्फूल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलाद जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और मैं वहां के लोगों आज हमारे एरिये में तस्रील वही मलहार के बदनोता में हमारे आर्मी के चार नوجवान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफुल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलाद जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और मैं वहां के लोगों आज हमारे एरिये में तस्री भाई मलहार के बदनोता में हमारे आर्मी के चार नौजवान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफुल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलात जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और मैं वहां के लोगुँ आज हमारे एरिये में तसेल वही मलहार के बदलोता में हमारे आर्मी के चार नوج़वान शेहिद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफुल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलात जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और मैं वहां के लोगों आज हमारे एरिये में तस्थील वही मलहार के बदलोता में हमारे आर्मी के चार नौज़वान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफुल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलात जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और मैं वहां के लोगों आज हमारे एरिये में तसील लौही मलहार के बदनोता में हमारे आर्मी के चार नौज़वान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफुल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलाद जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहां पे और पूरे एरिये में खोफनाक महोल सा बना हुआ है और में वहां के लोगों से आज हमारे एरिये में तस्रील वही मलहार के बदनोता में हमारे आर्मी के चार नौजवान शहीद हुए हैं मुझे बहुत ज्याती दुख है इस बात का जो एक हमला हुआ है हमारे एरिये में इतना पीसफूल एरिये में जो कभी हमने सोचा तक नहीं था इस हमले से 1990 की हलाँ जैसे पैदा किये जा रहे हैं वहाँ पे और पूरे एरिये में खोफनाक महुल सा बना हुआ है और मैं वहाँ के लोग हूँ